थोड़ा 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 थाइम पहले लगने लगा मुझे बुकाज मेरे पास कोई एविडेंस नहीं मिलते थे विकाज उसकी जार्श परताल तो मैं नहीं करता था I used to trust my wife a lot हाँ मुझे जब सेटिफिकेशन मिलने लगे जब वो लास्ट दिवाली के लिए लंडन जाकर आई तो बहुत सारे मेरे पास evident voice notes ये चीजें मुझे मिली जिससे मुझे पता चला कि राखी रितेश के साथ contact में ही नहीं उनके समंध है वो गलत कर रही है उनके साथ औ जो पोट्रे हों के frame था कि मैं रितेश से फीचा चुड़वाने में मदद कर रहा हूँ राकी का और मेरा और राकी का angle चल रहा है ट्राइंगल रितेश से बन रहा है तब मुझे पता चला कि triangle तो मैं हूँ फ्रेम तो मैं हुआ हूँ और ये दोनों का रिस्ता बहुत मजब है जब मैं ये बोलना चाहूंगा कि सारी दुनिया जब ठक सकती है राकी के ये साव जूट से की वे शादी शुदा है से नहीं है तो मैं तो एक साधा सीधा साधा सीधा लड़का हूं तो मुझे ठगने में या मुझे बेवकूफ बनाने में कितना ही वक्त हुआ होगा रा है राकी सावन है हिंदू में रहे के हिंदूस की सिंपती लेके वहां से जो जो करना उन्हें किया है क्रिशन में जाके चर्च को जाके वहां से जो जो सपोर्ट लेना है लिया है शादियां की है अब इसलाम में आके इसलाम धरम के लोगों को कॉंट्रवर्सी के भाग बना या उनसे सिंपती लेके उनसे जो-जो करना चाहिए वो किया है और आज भी कर रही है सोशल मीडिया पर एक जंग छिड़ी हुई है कौन सही है, कौन गलत आज हमारे साथ मौजूध है आदल आज हमारे साथ मौजूध है आदल खास बाचीत में आदल सबसे पहले तो आपका वेल्कम करना चाहूंगी हमारे चानल में, हाव और यू? I'm good now. I'm much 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 better than what I was. Few months back, yes, I'm better. सबसे पहला सवाल, आदल मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी कि आप बता तो चुके है सबको कि आप दोलो की मुलाकात कैसे हुई? लेकिन वो पहली बार कब आपको लगा कि राखी जो हैं वो आपके खिलाफ जा रही है? थोड़ा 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 थाइम पहले लगने लगा मुझे, because मेरे पास कोई evidences नहीं मिलते थे, because उसकी जार्श पर्ताल तो मैं नहीं करता था, I used to trust my wife a lot. हाँ, मुझे जब सेटिफिकेशन मिलने लगे, that was जब वो लास्ट दिवाली के लिए लंडन जाकर आई, तो बहुत सारे मेरे पास evident voice notes ये चीज़ें मुझे मिली, जिससे मुझे पता चला कि राखी रितेश के साथ contact में ही नहीं, उनके सम्मन्द हैं, वो गलत कर रही है उनके साथ और बहुत उनका relationship deep है, जो portrait हों के frame था कि मैं रितेश से फीचा चुड़वाने में मदद कर रहा हूं राकी का, और मेरा और राकी का angle चल रहा है, triangle रितेश से बन रहा है, तब मुझे पता चला कि triangle तो मैं हूँ, frame तो मैं हुआ हूँ, और ये दोनों का रिष्था बहुत मजबूत है, आपने खुलासा भी क्या आपने कहा कि दोनों की शादी हो चुकी है, जबकि राकी बार-बार इसे नकारती रही? कब नकारती रही? राकी ने बोला ना कि रितेश से उनके शादी नहीं होई है, हाँ. पूरी सारी काहनात या क्या दुनिया को हो यही बोलके ठगा गया, और सारी दुनिया को यही पता था कि राकी और रितेश शादी शुदा हैं. अब जाके एक प्रिवेस एक इंट्रिव्यू में वो बोलते हैं कि हम शादी शुदा नहीं हैं, दोनों मिलके. जब मैं यह बोलना चाहूंगा कि सारी दुनिया जब ठग सकती है राकी के यह साफ जूट से कि वे उशादी शुदा हैं से नहीं हैं, तो मैं तो एक साधा सीधा, साधा सीधा लड़का हूं, तो मुझे ठगने में, या मुझे बेवकूफ बनाने में कितना ही वक्त हुआ ह किया था कि वे शादी शुदा हूं, विट अनॉंसमेंट्स, और साफ तरीके से उन्होंने ये भी बता दिया था, कि आप बृतेश मारा कोई नहीं है, हमारी शादी ही नहीं हुई है, आज भी वो क्लेम कर रही है, एविडेंस दिखाने के बाद भी वो साफ साफ कह रही है क तो जैसे कि हमने देखा कि राखी जो है, उन्होंने कई सारे आरोप आपके उपर लगाए है, हाल ही में राखी उम्रा के लिए गई है, तो उनके रिलिजिन को लेकर भी लोग कई सारे सवाल खड़े कर रहे हैं, कि वो क्रिश्चिन को बिलॉग करती है, या फिर इसलाम धर उन्होंने अभी कबूला है, इससे पहले वो हिंदू में बिलॉग करती थी, तो सोशल मीडिया पर कई सारे सवाल खड़े कि ये जा रहे हैं इस पर, तो आप क्या कहना चाहिए? सेंसिटिव मौमला इतना हो गया है, आज हुम्रा को गई है, मैं सबसे पहले चाहूँगा कि उनका उम्रा को बूलो, तो कि मुसल्मान के लिए बहुत बड़ी चीज होती हुम्रा को बूलो, कल का उनके में बदलव कैसा आता, मैं उम्मीद करता हूँ आजाए, कल के बारे म अगर बात करना चाहूं, तो कहना चाहूंगा, राखी ने सिर्फ लोगों को ठागा ही नहीं है, रिलिजन के नाम पे भी बहुत चीजों को गलत इस्तमाल किया है, राखी सावन में, हिंदू में रहे के, हिंदू की सिंपती लेके, वहां से जो जो करना उन्होंने किया है, क जो करना चाहिए, वह किया है, और आज भी कर रही है, जब मैं बाहर आया हूँ, जब उनको लग रहा है कि मुसल्मान की पूरी कम्यूनिटी आदिल से जुड़ जाएगी, ये सपोर्ट में कि हमारा एक मुसल्मान भाई इस चीजों में फसा है, तो प्रपरली उनको पता है कि कैसे मैं वापस पूरे के पूरा मुसल्मान को मेरे तरफ लूँ, या सपोर्ट में लूँ, या सुलाह का एक पेगाम भेजवाओं, तट कि मैं ये कर लेती हूँ, और उनको पता है, ये चीजें बहुत ज्यादा सेंटीमेंटल है इस दुनिया के अंदर, उससे बड़ी हम मुसल्मानों के लिए कुछ भी नहीं है, कहते हैं और है, कहते हैं क्या, मैं तो गलत बोल रहा हूँ, जन्नत का एक हिस्सा है, मक्का और मदिना, जन्नत का एक हिस्सा है, एक तुकड़ा है, अगर इस दुनिया के अंदर एक जन्नत का एक हिस्सा है, वो है मक्का, मदिना, हमारे पेगंबर हमारे आखरी पेगंबर हमारे ला के जो महभूब है उनकी बारगाह है तो ये दोनों बहुत अन्मोल चीजे है एक मुसल्मान को जो फर्ज है कि हम लोग उदर जाएं जो मैं भी गया हूं आइंदा चाहूंगा कि मुझे अल्ला इतनी पॉपस मुझे बुला कि में दुबारा जाते रहूंगा एक सेक्शन ओफान्स वो भी था जो आप दोनों को साथ में देखना पसंद करता था आपकी क्यूट वीडियो जाती थी हमेशा पापराजी साथ में सपॉट होते थे तो क्या इतना सब पुछ तो हो चुका है सवाल तो जायस नहीं है लेक गल्तियां की माफी दिये जाती है गुना की माफी नहीं मिलती है एक्जामपल मेरा हाथ आपको लग गया एक गल्थी है मैं आपसे माफी माँगी I'm so sorry मैं आपको चाकू से मार दो और मैं आपको पेरेंट्स को बोल दो अच्छा sorry गल्थी होगे कि उसकी माफी है क्या मैं माफी ले सकता हूँ क्या मुझे माफी मिल सकती है दिल से बहुत एक्स्रीम मैंने बता दे सिंपल मैं बता हूँ एक अच्छे सच्छे हस्बेंट को इनसान को इस चीजों में इतना सारा टॉर्चर करके जेल भिजवाके मेरी माबाप की नीलामी करके मेरी खांदान को बरबादी में पहुंचा के उनको सडक सडक में उनको गालियान दिलवाके आपको लगता है मुझे एक सेकेंड के लिए भी राखी सावंत का भी क्या नाम लेना चाहिए सौरी यह वर्ड भी बहुत बड़ा है जो राखी वर्ड है अभी आली में हां मैं बहुत हिंदू दोस्त है और रिलीजन को मानता भी तो है दो चार दिन में रक्षा बंदन भी आ रहा है तो राखी बहुत बढ़ी चीज है बोलने लेकिन माफ करना मैं यह कहना चाहूँग स्वोर सबी मुझे बहुत है